दोस्तों आज राम मंदिर का भव प्रतिष्ठा का कारिकरम चल रहा है और पहले जो लोगों के अंदर था हिंदू मुस्लिम का जो भाव था उसी पर एक छोटी सी रिपोर्ट हम दिखाने आए हैं आप देख लिजिए यहाँ पर मौजूद है हमारे ग्राम पंचायत के ग्रा जो ओटर की संख्या है वो लगबग 5000 के आसपास है जिन्वे 800 ओटर मुस्लिम बर्ग का है लेकिन बहुमस से जीतने वाले दो बार के ग्राम परदान यहाँ पर मौजूद है अजीज हमार जी जिनके द्वारा ये आप देख रहे हैं ये मठ निर्मान कराया जा रहा है और ये पिपरहा बाबा मंदिर पे मिठाई बनवाई जा रही है ताकि आज राम मंदिर के उपलक्ष में पूरे छेत्र को पूरे ग्राम वासियों को ये मिठाई खिलाई जा सके जानकारी लगए प्रदान जी क्या क्या कारे हो रहे है आज जो ये हमारे देश में और पर देश जो हमारे मोदी जी और योदी जी के द्वारा बे एक बहुत बड़ा सराहने काम जो हुआ है पांसो बर्स के बाद इसकी खुशी में हम लोग आज यहाँ आपने यहाँ कि राम पंचे चफरिया में हम जहां ले यहाँ एक प्रहा बाबा मंदिर है जहां पर हम एक आज मठ की अस्तापना करा रहे हैं और हमारा आज जो रहा है उसके खुशी में और उसके फ्लक्ष में हम यहां मिठ़ई बनवा रहे हैं लोग में वित्रड किया जाएगा जंडा बनवाया गया है गाउं में लगाया जाएगा घरों के और दीप उत्सों किया जाएगा यही सब खुशी का आज महुल हमारे प्रदान जी आप यहाँ पर लोगों का कहना है कि मुस्लिम वर्ग नाराज है हमें दिखाई दे रहा है कि चारो और वो भी चंदा दे रहे हैं वो भी इसब करवा रहे हैं अपने यहां कोई महौल ऐसा है है अचिए सेना पती है इस चेतर के विध्या प्रकास जी विद्या प्रकास जी आज पिपरहा बाबा क्या कारिक्राम है और किसके दवरा कराए जा रहा है कि पुराना लगभग कई पुस्तों से यहां पर कुपरहवाव पर एक अस्थान है जो गाओं के बाहर है और बड़ी ही यहां पर लोग की आस्था है इस लग मंदिर से और यहां पर इस रस्ती राम मंदिर की प्रांपर दिश्छा की उपलच में आज यहां पर मठ बनवाए आज हमारे चफरिया ग्राम पंचायत में सचाहे हिंदू हो मुसल्मान हो सिख हो इसायू किसी भी जातिके हो क्या आपने देखा सब में उस्सा उबंग है